हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल wehealthy में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे cetirizine और levocetrizin के बीच में क्या अंतर है, कौन सी मेडिसिन कहां पर यूज करनी होती है। तो बने रहिए वीडियो के लास्ट तक, वीडियो को स्किप बिल्कुल ना करें। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलते हैं अपने टॉपिक पर और जान लेते हैं cetirizine और levocetrizin के बीच के डिफरेंस के बारे में। तो पहले बात करते हैं cetirizine और levocetrizin. दोनों ही दवाएं एलर्जी और एलर्जिक रिएक्शन जैसे कि स्नीजिंग, रनी नोज, इचिंग और वाटरी आइज के इलाज के लिए इस्तेमाल में लाई जाती हैं, लेकिन इनमें कुछ छोटे-छोटे अंतर भी हैं। इस वीडियो में हम उन्हीं छोटे-छोटे अंतर के बारे में डिटेल से बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं cetirizine के बारे में। दोस्तों, cetirizine एक सेकेंड जनरेशन antihistamine है, जबकि levocetrizin उसकी एक छोटे भाई की तरह काम करता है। लेकिन levocetrizin एक एंटीओमर्स है, यानी कि एक पर्टिकुलर केमिकल स्ट्रक्चर की एक स्पेसिफिक वर्जन। इसका मतलब है कि levocetrizin एक प्योर फॉर्म है और इसका इफेक्ट थोड़ा ज्यादा होता है। मतलब cetirizine के मुकाबले levocetrizin का जो असर है वो ह्यूमन बॉडी पर ज्यादा दिखाई देता है। levocetrizin की लोअर डोज भी cetirizine की हाई डोज के मुकाबले ह्यूमन बॉडी पर ज्यादा असर करेगी। इसके अलावा भी cetirizine थोड़ा सेडेटिंग इफेक्ट कर सकता है, यानी कि आपको थोड़ा नींद आ सकती है। cetirizine का सेवन करने के बाद आपको नींद आने जैसा फील हो सकता है, लेकिन levocetrizine generally non sedating effect करता है, मतलब आपको नींद नहीं आती। इसका मतलब है अगर आप cetirizine लेते हैं तो आपको नींद आएगी और अगर आप levocetrizin लेते हैं तो आपको नींद नहीं आएगी। तो अगर आपको एलर्जी या फिर एलर्जिक रिएक्शन है और आप कंफ्यूज हैं कि आपको cetirizine लेनी है या फिर levocetrizin लेनी है, किस काम में कौन सी दवाई लेनी चाहिए, तो आप अपने डॉक्टर से सलाह लेकर ही दवाई का सेवन करें, क्योंकि व्यक्ति का शरीर अलग-अलग होता है और उनके लिए सही दवा और सही डोज आपके डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करेंगे। दोस्तों, इन सबके अलावा भी एक और इम्पोर्टेंट बात है, अगर आप बीमार पड़ते हैं तो कोई भी मेडिसिन आप खुद से ना लें, कृपया अपने डॉक्टर के पास जाएं या फिर रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट से सलाह लेकर ही मेडिसिन का इस्तेमाल करें। अगर आप खुद से मेडिसिन लेते हैं तो आपके स्वास्थ्य पर गंभीर प्रभाव डाल सकती है। तो कृपया मेडिसिन लेने से पहले डॉक्टर की सलाह या फिर रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट की सलाह लेनी जरूरी है। दोस्तों, उम्मीद है वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही इंफॉर्मेटिव टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।